So dear students, welcome back, and in our previous video we have discussed the section A, that's the reading comprehension of your previous year class 8th English paper by JKBOSE, and now we are going to discuss its section B, that's, uh, the writing skills and grammar. तो इस वीडियो में जो इसका सेक्शन बी है Writing Skills and Grammar, वो अभी हम डिस्कस करेंगे। इसके बाद जो एक और सेक्शन है section B, that is Writing Skills and Grammar, जो आपकी Writing Skills को चेक करने के लिए होता है। आपकी जो Grammar है, आप ग्रामेटिकली कितना करेक्ट लिखते हो, कितना करेक्ट लिख सकते हो। Observe the following picture and write your observation. यहाँ पे एक जो पिक्चर दी गई है ये आपको ऑब्जर्व करनी है और फिर आपको लिखना है। देखिए यहाँ पे जो पिक्चर है ये कहीं जो हिली एरिया में जो ये ट्रांसपोर्ट है ये जैसे स्ट्रैंड हो गया है, रुक सा गया है क्योंकि अभी बर्फबारी हो रही है। तो पिक्चर में हमें यही चीज़ नज़र आ रही है और एक पहाड़ी सिलसिला जो है वो नज़र आ रहा है, एक जो हिली जो रोड है वो हमें नज़र आ रहा है और यहाँ पे जो कोई बंदा है वो बाहर खड़ा है और साथ में ये जो गाड़ियाँ हैं ये एक लाइन में एक कतार में लगी हुई हैं। तो ये पिक्चर जो है ये हमें ये समझाती है कि शायद यहाँ पे जो ट्रैफिक रुक गया है किसी हिली एरिया में, किसी टूरिस्ट स्पॉट में, ऐसे एरिया में जहाँ बर्फ़ बहुत ज़्यादा गिर रही होती है। तो ये पिक्चर आपको देखनी है, इसको समझना है और अपने हिसाब से इस पे 80 से 100 वर्ड्स आपको लिखने हैं। आप क्या इस पे लिख सकते हो, आपको अपने दिमाग पे जोर देना है। और या अगर आप ये क्वेश्चन नहीं कर सकते तो इसके बदले में जो एक और क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है जिसमें कुछ पॉइंट्स आए हैं, तो मोस्टली अभी जो पेपर्स आएंगे चाहे एट्थ टेंथ ट्वेल्थ या दूसरे क्लास के, वो इसी पैटर्न पे आएंगे। यहाँ पे नेचर के बारे में बहुत सारी चीज़ें दी गई हैं। Study the below given map and develop a paragraph और एटीन हंड्रेड वर्ड्स। ये जो यहाँ पे एक मैप दिया गया है, एक डायग्राम सा दिया गया है, ये आपको देखना है और फिर आपको इस पे एक पैराग्राफ बनाना है 80 से 100 वर्ड्स। देखिए नेचर के साथ ही सारी चीज़ें रिलेटेड हैं, कुदरत के साथ। फॉरेस्ट्स हैं, प्योर प्योर वाटर है, जंगलात जब हैं तो तभी ये साफ़ पानी है, पोल्यूशन फ्री है, फ्रेश एयर ये हमें देते हैं। And then there is pure food, खाना जो निकलता है वो प्योर है, हेल्दी लाइफ, आपकी ज़िंदगी सेहतमंद होगी, ग्रीनरी ये हमें देता है। And then there is hygiene हमें ये देता है, सफाई इससे होती है माहौल की। तो ये आपको देखना है, ये नेचर के बारे में ये सभी चीज़ें हैं, आपको इन्हें इंटर रिलेटेड करना है। देखिए अगर फॉरेस्ट्स होंगे तभी आपका ये पोल्यूशन फ्री माहौल होगा और फ्रेश एयर होगा और जो प्योर वाटर होगा। तो इससे आप इससे ग्रीनरी भी होगी, हाइजीन भी अच्छा रहेगा, हेल्दी लाइफ भी होगी और जो प्योर फूड है वो भी मिलेगा। तो ये सारी चीज़ें आपको अभी इस इंफॉर्मेशन को आपको रिलेट करना है आपस में और इस पे एक पैराग्राफ लिखना है 80 से 100 वर्ड्स। तो ये ज़्यादा कोई मुश्किल काम नहीं है। जैसे आप कोई एनवायरनमेंट पे कोई टॉपिक लिखते हो तो ये इसी रिलेटेड ये चीज़ बनेगी अगर आप इस पर ये जो एक पैराग्राफ लिखना चाहो। इसके बाद जो एक और क्वेश्चन यहाँ पे आया है। You are a student of government middle school Srinagar, your school does not have an ICT laboratory. You and your classmates are very desires to learn computers so that you people can use the same in your studies. Write a letter to HOI of your school requesting her him to establish said laboratory in your school. देखिए, आप किसी स्कूल से हो श्रीनगर में, गवर्नमेंट मिडिल स्कूल श्रीनगर में, और आपके वहाँ पे कोई आईसीटी लेबॉर्ट्री नहीं है, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन जो टेक्नोलॉजी है, कंप्यूटर्स, दूसरी चीज़ें, इंटरनेट, तो आप अभी जो आपका हेड ऑफ इंस्टीट्यूट है, आप उसको एक आप उसको अभी एक ख़त लिख रहे हो, इसमें आप उससे कह रहे हो कि आपको एक लेबॉर्ट्री चाहिए। You can also highlight the benefits of ICT laboratory to the students to support your demand. आप इसके बेनिफिट्स भी लिख सकते हो यहाँ पे, इसके बेनिफिट्स क्या हैं अगर आपके स्कूल में ये आईसीटी इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन लेबॉर्ट्री आपके स्कूल में एस्टैब्लिश की जाए तो आपको यहाँ पे एक जो लेटर लिखनी है, एक फॉर्मल लेटर लिखनी है अपने प्रिंसिपल को या जो आपका स्कूल का हेड है। तो जैसे फॉर्मल लेटर्स लिखी जाती हैं, आपको उस पैटर्न पे ये चीज़ लिखनी है। ऊपर जो लिखना है to dear to the principal of this very school sir, फिर आप अपना सब्जेक्ट लिखोगे, फिर बॉडी लिखोगे, फिर इसको कंक्लूड करोगे और नीचे जो है एक शुक्राना या एक थैंक्स वो चीज़ लिखोगे, सैलूटेशन जैसी होती हैं दूसरी चीज़ें। और your class is going for an educational trip, आपका जो क्लास है वो एजुकेशनल ट्रिप पे जा रहा है, तो आपका जो टीचर है वो आपको कह रहा है कि आप अपने पेरेंट्स गार्डियन की पहले इजाज़त ले, who is out of home on sir on on his her business trip. आपका जो पेरेंट या गार्डियन है वो किसी बिजनेस ट्रिप के लिए बाहर गया है। And then there is and expected return after trip date, वो आपका जो ट्रिप है उसकी डेट के बाद आने का उसका ज़्यादा चांस है। Now you have to decide communicate him her via electronic media, अब आप इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जरिए उसके साथ कम्युनिकेट कर रहे हो। Write an email to him her asking for the grant of permission for the said educational trip. अब आप ईमेल जो उसको भेजोगे अपने पेरेंट को या गार्डियन को, और उससे जो इजाज़त चाहोगे कि आप इस एजुकेशनल ट्रिप पे जाए। देखिए ईमेल में जो एक वो बॉक्स होता है और वो आपको देखना है, ईमेल ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। और नीचे जो आपका मेल होता है, फिर आप जो सेंडर होता है उसका मेल, फिर जो आप इंट्रोडक्शन लिखोगे या इसकी एक जो बॉडी लिखोगे, ईमेल बड़ा मुख्तसर लिखना पड़ता है क्योंकि इसमें जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वही चीज़ आपको कम्युनिकेट करनी है। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लिखोगे डियर फादर, और फिर नीचे जो आप इन्फॉर्मेशन उसको देना चाहो वो नीचे डेट वेट इसमें नहीं डालनी है क्योंकि ईमेल में ये डेट खुद ही आ जाती है। तो जिस टाइम आप ये ईमेल भेजोगे वो डेट वहाँ पे सेव हो जाएगी। तो ईमेल बॉक्स में लिखना होता है, तो आप वो चीज़ देखो कि कैसे आप ये लिख सकते हो। इसके बाद जो यहाँ पे एक और क्वेश्चन है, that is the next Sunday your family is organising lunch.
The next Sunday your family is organizing lunch for many of your relatives and friends. जो अगली संडे आने वाली है और आपका जो, आपकी जो फैमिली है वो एक लंच ऑर्गेनाइज कर रही है, एक पार्टी ऑर्गेनाइज कर रही है for your relatives and friends, जो आपके रिलेटिव्स हैं या फ्रेंड्स हैं। लेकिन जो वेदरमैन है उसने प्रेडिक्ट किया है कि मौसम चूँकि ख़राब रहने वाला है कई दिनों तक, तो फैमिली जो है उन्होंने डिसाइड किया कि इसको पोस्टपोन करें इस लंच प्रोग्राम को till the weather weather improve, जब तक कि मौसम ठीक नहीं होगा। You are running a WhatsApp group, आप एक व्हाट्सएप ग्रुप चला रहे हो in which all the relatives and friends are participants, जिसमें आपके जो रिलेटिव्स एंड फ्रेंड्स हैं वो पार्टिसिपेंट्स हैं, वो इसके मेंबर हैं। So ask your family, ask your family ask you to post a message in your WhatsApp group about the postponement of the lunch program till the next date. Write the message and put it in the box. आपकी फैमिली आपसे कह रही है कि आप एक मैसेज लिखो इस सारी फैमिली को कि अभी ये जो प्रोग्राम था, पार्टी थी या दावत थी, अभी इसको मनसूख किया जा रहा है जब तक कि मौसम ठीक ना हो जाए। तो आपको एक मैसेज लिखनी है। देखिए मैसेज बड़ी ब्रीफ लिखनी होती है। ऊपर आप लिखोगे जिसके नाम पे ये मैसेज लिख रहे हो, तो फिर मैसेज में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो चीज़ आप यहाँ पे दोगे, ये बड़ी ब्रीफ होनी चाहिए। और एंड में फिर अपना नाम लिखोगे या जिसके नाम से ये मैसेज लिख रहे हो। इस पर टाइम भी आप देख सकते हो, टाइम वैसे व्हाट्सएप में ये चीज़ें सेव हो जाती हैं खुद ब खुद, ये टाइम इस पर आ जाता है कि आपने किस टाइम पे ये मैसेज की है। तो मैसेज बड़ी ब्रीफ होनी चाहिए, इसमें ज़्यादा लंबा जाने की ज़रूरत नहीं है, इधर उधर की बातें लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैसेज में वही चीज़ आपको लिखनी है जो बड़ी अहम है, तो मैसेज आपको लिखनी है। इसके बाद जो एक और क्वेश्चन यहाँ पे आया है, two friends study the appropriate grammatical items, supply the appropriate grammatical items in the blanks provided. यहाँ पे आपको ग्रामेटिकली देखना है कौन सी जगह पे क्या चीज़ आ जाएगी, चाहे फिर वो प्रपोजिशन है, कंजक्शन है, वर्ब है। Two friends duck and kangaroo are about set on a long pleasure trip. दो फ्रेंड जो हैं डक और कंगारू, बतख और कंगारू, वो एक लॉन्ग ट्रिप पे जाने जा रहे हैं। तो यहाँ पे आर आएगा। The kangaroo though happy to carry the duck all the way on the tip of his tail. Kangaroo जो है इसने डक को अपने इस टेल के टिप पे पूरे रास्ते उठाया। Is weary of her wet feet, लेकिन उसके जो uh, जो भीगे पैर हैं उससे वो थोड़ा बहुत वैरी हो गया, तंग हो गया, आजिज़ आ गया, परेशान हो गया। What can the duck do, तो डक क्या यहाँ पे कर सकता है, यहाँ पे कैन आएगा to make the kangaroo feel comfortable, जिससे कंगारू जो है वो अपने आप को कंफर्टेबल फील करे over land and sea, both on land as well as on sea, पानी में भी और खुश्की में भी। Let's try to find out how they do about it. तो यहाँ पे ये मोस्ट प्रोबेबली जो यहाँ पे डू आएगा, तो अभी हम देखेंगे कि वो इस बारे में क्या करते हैं, how they do या how they go about it, how they do और how they go यहाँ पे आएगा या how they got about it, तो इस पे वो क्या करते हैं।
इसके बाद जो आपका एक और क्वेश्चन है चेंज द नरेशन, जो डायरेक्ट इनडायरेक्ट होता है, तो ये चीज़ें आपको देखनी है। The teacher said to me have you designed your science model, ये डायरेक्ट स्पीच में आया है, अभी इसको रिपोर्टेड स्पीच में डालना है। The teacher asked me that, have के बदले यहाँ पे आएगा हैड, यू के बदले आएगा आई, डिज़ाइनड वैसे ही आएगा। तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में ये जो डायरेक्ट स्पीच आई है, अभी इसको हम पास्ट परफेक्ट में कन्वर्ट करेंगे। हैड आई डिज़ाइनड, योर के बदले आएगा माई, साइंस मॉडल वैसे ही आएगा। और इनडायरेक्ट स्पीच में नोट ऑफ इंट्रोगेशन नहीं आती, ये बात आप जहन में रखिए। यहाँ पे फुल स्टॉप आएगा। यहाँ पे ऑलरेडी जो ये सेंटेंस है दूसरा, ये इनडायरेक्ट स्पीच में आया है। The student replied he was not at home yesterday, तो स्टूडेंट ने कहा कि वो यस्टरडे घर पे नहीं था। तो इसका अगर हम डायरेक्ट स्पीच में लेंगे, the student answered I am not at home today, तो ऐसे भी आ सकता है। तो यस्टरडे तो कल हुआ, लेकिन अगर कल ये स्टूडेंट ने कहा होगा तो स्टूडेंट ने कहा होगा I am not at home today, आज मैं घर पर नहीं हूँ, या I am not at home that day, I am not at home today that day तो नहीं आएगा मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे, या I am not at home today तो इसी सेंस में आएगा, या I was not at home that day तो उस सेंस में भी आ सकता है, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे आएगा I am not at home. यहाँ जो ही है वो कन्वर्ट हो जाएगा आई में, वाज हो जाएगा कन्वर्ट एम में, एट होम यस्टरडे के बदले आएगा यहाँ पे टुडे, मोस्ट जो इसका अप्रोप्रिएट बनेगा मेरे ख्याल से ही बनेगा। और यहाँ पे नोट ऑफ इंट्रोगेशन आपको डालनी है, इन्वर्टेड कामास क्लोज करने हैं। इसके बाद जो एक और सेक्शन यहाँ पे आया है जो आपकी टेक्सचुअल क्वेश्चन हैं, लेसन के बेस पे जो क्वेश्चन है, how is polo played in Ladakh, तो जो आपकी लेसन है polo the king of games, उससे ये क्वेश्चन आया है। How do you look at polo during the Mughal reign, polo कैसे लद्दाख में खेला जाता था, तो इस पर ये लेसन आप देखोगे तो आप आसानी से ये क्वेश्चन लिखोगे। How do you look at polo during the Mughal reign, तो मुगल दौर के, मुगल हुकूमत जो थी उसके दौर में पोलो की क्या हैसियत थी, तो सरकारी हलकों में या जो उस वक्त के किंग्स थे या राजा महाराजा थे। That which you call stupefying awakening is a stupefying hangover. देखिए ये जो आपकी जो प्रेयर है महजूर की, तो इसी से ये लेसन आई है। एंड देन देयर इज, ये जो क्वेश्चन है ये समर एंड विंटर है बाय पी बी शैली जो है। How is summer described in the poem, summer को कैसे डिस्क्राइब किया जाता है। And then there is what happens when the whole track of corn and all the animals fall upon Alice, ये जो स्ट्रेंज ट्रेल है लेविस कैरल की, तो उससे क्वेश्चन आया है। What makes you think that the play a strange trail is a dream, आपको कैसे लगता है कि जो स्ट्रेंज ट्रेल है वो एक ड्रीम है, एक ख्वाब है, किस बेसिस पे आप ये कह सकते हो, तो ये क्वेश्चन उससे आया है। How is soil affected by polythene, तो जो पॉलीथीन है इसका क्या असर होता है, हार्मफुल इम्पैक्ट जो आता है सॉइल पे, मिट्टी पे, तो ये पॉलीथीन जो है ए डिज़ास्टर, उससे ये क्वेश्चन आया है। Why is Why is polythene widely used, तो पॉलीथीन क्यों इतना ज़्यादा इस्तेमाल होता है, इसका जो वाइडली यूजेज है वो क्यों है। तो ये इसमें से कुछ क्वेश्चन हैं जो आपके टेक्सचुअल क्वेश्चन हैं। अगर आपने लेसन को ठीक से पढ़ा होगा तो आप ये क्वेश्चन आसानी से कर सकते हैं, ये कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सो डियर स्टूडेंट्स, ये आपका प्रीवियस ईयर पेपर था class eighth term second 2023 English paper. तो उम्मीद है आपको ये चीज़ समझ आई होगी और इससे आपको एक आइडिया आया होगा कि आपका जो आने वाला पेपर है वो कैसा होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे जो आपका दूसरे उर्दू या जो सोशल साइंस का पेपर है वो हम डिस्कस करेंगे, और जो आपका जो मॉडल पेपर आया है JKBOSE की तरफ से इस साल उसको भी हम देखेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इसको ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी व्यू दे। Wish you all the best and thank you.